दोस्तों, गवर्नमेंट की तरफ से अभी जो है mera ration 2.0 mobile application को लॉन्च किया गया है, जिससे कि आप जो है राशन कार्ड में जुड़े हुए काफी सारे काम कर सकते हैं, जिसमें कि आप जो है राशन कार्ड में नए फैमिली मेंबर को ऐड भी कर सकते हैं और राशन कार्ड से फैमिली मेंबर को आप जो है डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों, रिसेंटली मैंने जो है कल ही इस पर एक वीडियो बनाया था, जहां पर कि मेरे पास काफी सारे क्वेश्चंस आए हैं, जिनमें से दो चार क्वेश्चंस ऐसे हैं जिन पर कि मुझे ऐसा लगा कि वीडियो बनाना चाहिए। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आया, what about ekyc। तो सिंपल सी बात है कि mera ration 2.0 जो मोबाइल एप्लीकेशन है, इसके माध्यम से आप अपना ekyc कैसे करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि गवर्नमेंट की तरफ से अभी जो है 30 सितंबर तक सभी राशन कार्ड धारकों को जो है अपना ekyc करवाना मैंडेटरी कर दिया गया है। ऐसे में दोस्तों आप जो है मेरा राशन पोर्टल के माध्यम से घर बैठे आप अपने मोबाइल से कैसे अपना ekyc करेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूं। साथ ही साथ यहां पर मैंने जो है फैमिली मेंबर को ऐड करने का जो प्रोसेस बताया है, तो वहां पर भी जो है काफी सारे लोगों ने पूछा है कि फैमिली मेंबर कितने दिन में ऐड हो जाएगा, तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। उसके अलावा आप जो है मेरा राशन पोर्टल पर जितनी भी सारी सर्विसेज आपको यहां पर मिलती है, तो आप जो है कौन-कौन सी सर्विस में किस तरह से काम कर पाएंगे वो सारी चीज भी मैं आपको जो है यहां पर बताने वाला हूं कि यहां पर आपको जो है कौन सी सर्विस का कौन से ऑप्शन का क्या यूज है और उसका आपको जो है किस तरह से यूज करना है और कौन से ऑप्शन का आपको यूज नहीं करना है। जी हां दोस्तों, यहां पर एक ऑप्शन ऐसा भी है जिसका बिल्कुल भी आपको यूज नहीं करना है, एटलीस्ट उस पर आपको जो है टच भी नहीं करना है, वरना आपका जो राशन कार्ड है उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। तो वो भी मैं आपको जो इस वीडियो में बताने वाला हूं। मतलब मेरा राशन एप्लीकेशन जो गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च किया गया है, इसका फुल रिव्यू मैं आपको जो इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो वीडियो हो सकता है कि थोड़ा सा लंबा हो जाए, लेकिन कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से mera ration 2.0 एप्लीकेशन के बारे में मिलने वाली है। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए मैं लेके चलता हूं आपको मोबाइल के स्क्रीन पर, वहां पर डिटेल से सारी चीजें बता देता हूं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है सर्च कर लेना है मेरा राशन। तो यहाँ पर आपके सामने mera ration 2.0 का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। आपको जो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने mera ration 2.0 का एप्लीकेशन कुछ इस तरह से आ जाएगा। आपको जो है मेरा राशन एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, तो मैं इसको यहाँ से डायरेक्टली ओपन वाले बटन पे क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही आप फर्स्ट टाइम इस वाले एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है लैंग्वेज सिलेक्शन के लिए कहा जाएगा। तो आपका जो भी लैंग्वेज है आप जो है लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है आधार नंबर डालने के लिए कहा जाएगा। तो आपके फैमिली में कोई भी फैमिली मेंबर जो कि राशन कार्ड में ऐड है, जिसका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, आप उसका आधार नंबर प्रोवाइड करेंगे और ओटीपी के माध्यम से आप जो है मेरा राशन पोर्टल को आप जो है लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एमपिन बनाने के लिए भी बोला जाएगा, तो आप जो है अपना एमपिन बना लेंगे। एमपिन बनाने का बेनिफिट ये होता है कि जैसे आप देख रहे हैं मैंने अभी जो है पोर्टल को ओपन किया है, तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली अपना एमपिन डाल के लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको जो है बार बार आधार ओटीपी ऑथेंटिकेशन की आवश्यकता नहीं होगी। इस पर जो है मैंने पिछले वीडियो में आपको डिटेल से सारी प्रोसेस बताई थी। अगर आपको जो है नहीं पता है तो आपको वीडियो आई बटन में चलता हुआ दिख रहा है, आप जो है आई बटन वाले वीडियो को देख के अपना मेरा राशन पोर्टल पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और एमपिन को सेट कर सकते हैं। तो चलिए मैं अभी फटाफट से बिना आपका टाइम खराब किए हुए यहाँ पर मेरा राशन जो पोर्टल है उसको लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मेरा राशन मोबाइल एप्लीकेशन जो है उसका कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको जो है आपका डिजिटल राशन कार्ड बताया जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने इसको ब्लर कर दिया है और यहीं पर आपको जो इसको डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो आप यहाँ से जो है अपने डिजिटल राशन कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पर आप जो है मेरा राशन पोर्टल से केवाईसी आप जो है कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके जितने भी फैमिली मेंबर है उनमें से किनका मोबाइल नंबर पेंडिंग है वो भी आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा कि पाँच लोगों का मोबाइल नंबर यहाँ पर पेंडिंग है। आप अगर यहाँ पर उनका मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ से आप जो है अपने राशन को ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आप जो है किसी भी तरह की अगर आपको जो है राशन से रिलेटेड कोई भी शिकायत है तो आप यहाँ पर जो है दर्ज कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको समय पर राशन नहीं मिल रहा है, राशन डीलर आपको जो है समय पर राशन नहीं दे रहा है, राशन देने में कोई भी आनाकानी कर रहा है, तो यहाँ पर आप जो है उसकी शिकायत भी दर्ज कर सकते हैं ऑनलाइन तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आप जो है अपनी सेल रिसिप्ट भी देख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपको जो है बेनिफिट मिला है कि नहीं मिला है, कितना बेनिफिट आपको मिलना है वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं कि आपको जो है अगस्त के महीने में कितना मिला, जून में कितना मिला, अप्रैल में कितना मिला, मई में कितना मिला, जुलाई में कितना मिला, टोटल आपको जो है कितने रुपए का राशन जो है गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया, उस पर कितनी सब्सिडी जो है गवर्नमेंट की तरफ से दी गई, सारी चीज़ आप यहाँ से जो है ट्रैक कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप जो है नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है और भी काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें कि आपका जो है राशन दुकान कौन सा है जहाँ से कि आपको राशन लेना है। आपके आसपास के सारे राशन दुकान आप जो है यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं और आप जो है कहीं से भी अपना राशन ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया था कि एक ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है जिसका कि आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, उसका नाम है सरेंडर राशन कार्ड। अगर आप यहाँ पर गलती से भी क्लिक कर देते हैं तो आपका जो राशन कार्ड है वो सरेंडर कर दिया जाएगा, मतलब आप जो है राशन कार्ड का कोई भी बेनिफिट फिर उसके बाद में नहीं ले पाएंगे। तो इस वाले ऑप्शन का आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, इस पर आपको जो है क्लिक भी नहीं करना है गलती से भी, ठीक है ना। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है अपना राशन अगर ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए आपको एक ऑप्शन और देखने के लिए मिल जाता है लास्ट में, राशन कार्ड ट्रांसफ़र। तो यहाँ पर क्लिक करके आप जो है अपने राशन कार्ड को जो है ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों बात करते हैं मेनली कि फैमिली मेंबर को किस तरह से ऐड करना है, किस तरह से डिलीट करना है और किस तरह से आपको उनका केवाईसी करना है। तो उसके लिए आपको जो है मैनेज फैमिली डिटेल इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फैमिली मेंबर की कंप्लीट लिस्ट आ जाएगी।
साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको जो है एक चीज़ और देखने के लिए मिल रही है, आधार केवाईसी वेरीफाइड, ठीक है ना। यहाँ पर आपको लिखा हुआ देखने के लिए मिलेगा नोट वेरीफाइड का। अभी आप जितने भी सारे कॉलम देखेंगे सभी में आपको जो है नोट वेरीफाइड शो हो रहा है, ठीक है ना। अब इसका मतलब क्या है, तो यहाँ पर जैसे ही आप आधार केवाईसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, your Aadhaar KYC is pending, please visit your nearest FPS and complete your Aadhaar KYC. तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है अभी इस वाले पोर्टल से अपना केवाईसी नहीं कर सकते। आपको जो है बोला जा रहा है कि आपको जो है आपके नज़दीक का जो भी आपका राशन दुकान है जहां से कि आपको जो है राशन दिया जाता है, आपको वहां पर जाना होगा और वहीं से अपने आधार केवाईसी को कंप्लीट कराना होगा। यहाँ पर आपको जो है स्पष्ट नोटिफिकेशन जो है बताया जा रहा है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको जो है अपने नज़दीक का जो भी राशन दुकान है आपका वहीं पर जाकर जहाँ से कि आपको राशन मिलता है वहीं से जाकर आपको जो है अपना केवाईसी कंप्लीट कराना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप जो है किसी भी मेंबर को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है जो हेड ऑफ फैमिली है उसको आप जो है डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है ना। लेकिन जो हेड ऑफ फैमिली के अलावा जो मेंबर्स हैं उनको आप जो है डिलीट कर सकते हैं। उसके पीछे आपको जो है बटन देखने के लिए मिल जाएगा डिलीट का। यहाँ पर आपको जो है फैमिली मेंबर का किसी भी तरह से एडिट करना है, नाम वगैरह करेक्शन करना है, तो आप जो है पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है फैमिली मेंबर पर कोई भी चीज़ एडिट करने का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और उसी तरह से अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आपको जो है डिलीट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। जैसे ही आप यस वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि भैया आप जो है अपने फैमिली मेंबर को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट का ऑप्शन भी मिलेगा, आप सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने और भी काफ़ी सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जिसमें कि मान लीजिए आपके फैमिली मेंबर की डेथ हो चुकी है, इस कंडीशन से आप जो है फैमिली मेंबर को यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं। फैमिली मेंबर की जो है अब यहाँ पर शादी हो चुकी है तो आप जो है फैमिली मेंबर को डिलीट करना चाहते हैं या कोई अदर रीज़न है तो आपको यहाँ पर जो है बता देना है। अगर अदर रीज़न है तो फिर आपको यहाँ पर रीज़न बताना होगा कि अदर रीज़न क्या है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा तो आपका फैमिली मेंबर जो है यहाँ से डिलीट कर दिया जाएगा। उसी तरह से दोस्तों अगर आपको जो है फैमिली मेंबर को ऐड करना है तो फैमिली मेंबर को ऐड करने के लिए आपको सिंपली ऐड फैमिली मेंबर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों पिछले वीडियो में जब मैंने ऐड फैमिली मेंबर को लेकर प्रोसेस बताया था तो वहां पर जो है काफ़ी सारे लोगों की काफ़ी सारी क्वारीज मेरे पास में आई थी। तो वो सारी क्वारीज को जो है मैं यहाँ पर सॉर्ट आउट करता हुआ चलूंगा, मतलब वो सारी चीज़ें मैं आपको जो है बताता हुआ चलूंगा, तो आपको जो है थोड़ा सा भी यहाँ पर स्किप नहीं करना है, ठीक है ना। तो अभी आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर आपको सबसे पहले जिस भी फैमिली मेंबर को आप ऐड करना चाहते हैं उसका आपको नाम यहाँ पर लिखना होगा, जो भी आधार कार्ड में लिखा है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना। यहाँ पर जो भी लोकल लैंग्वेज है, मतलब अगर आपका हिंदी है, इंग्लिश है, मराठी है, तो उसमें यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको फैमिली मेंबर का जेंडर सिलेक्शन कर लेना है, मेल फीमेल, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर फैमिली मेंबर का आपको जो है यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको जो है फैमिली मेंबर का एज ऑटोमेटिकली, अगर आप डेट ऑफ बर्थ फिलअप करेंगे तो एज यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा, नहीं आता है तो आप यहाँ पर मैनुअली फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है।
यहाँ पर आपको जो है फैमिली मेंबर जिसको ऐड कर रहे हैं उसकी माता का नाम बता देना है, लोकल लैंग्वेज में ऑटोमेटिक आ जाएगा। पिता का नाम यहाँ पर बता देना है, लोकल लैंग्वेज में ऑटोमेटिक आ जाएगा। मैरिटियल स्टेटस आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना, सिंगल है, मैरिड है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है नेशनलिटी को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको फैमिली मेंबर का मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर देना है। यहाँ पर ईमेल आईडी अगर है तो आप प्रोवाइड करेंगे, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपको जो है नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सेकंड वाला ऑप्शन आ जाता है जनरल डिटेल का। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए फैमिली मेंबर 18 साल से बड़ा है और उसका यहाँ पर जो है वोटर आईडी कार्ड बन गया है, तो आप यहाँ पर जो है फैमिली मेंबर का voter ID card number enter करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर अगर मान लीजिए फैमिली मेंबर का पॉपुलेशन कार्ड है तो यहाँ पर आप जो है नेशनल पॉपुलेशन कार्ड का नंबर इंटर करेंगे। अगर मनरेगा कार्ड में नाम है तो आप वो यहाँ पर इंटर करेंगे, अदरवाइज ये यहाँ पर जो है कोई भी चीज़ आपको फिलअप करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको डायरेक्टली फैमिली मेंबर का आधार नंबर इंटर करना है और नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपके सामने प्रोफेशनल रिलेटेड इंफॉर्मेशन आ जाएगी, जिसमें कि यहाँ पर ऑक्यूपेशन से रिलेटेड डिटेल पूछी जा रही है। अब काफी सारे लोगों ने यहाँ पर कहा था कि ऑक्यूपेशन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना ही होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप जो है किसी भी छोटे बच्चे का यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको सिंपली सिलेक्ट कर लेना है नॉट अवेलेबल, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। और मान लीजिए अगर कोई ऐसा बच्चा है जो कि स्टूडेंट है तो आप जो है उसका स्टूडेंट भी यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एनुअल इनकम में आपको जो है जीरो लिखना है, ठीक है ना। जैसे कि पता है स्टूडेंट तो यहाँ पर कोई इनकम तो होगा नहीं उसका, तो यहाँ पर आपको जीरो प्रोवाइड करना है। अब आपको जो है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। अब काफी सारे लोगों का कहना यह भी है कि नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने पर यहाँ पर आगे नहीं बढ़ रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हम जो है चार नंबर वाले ऑप्शन में आ चुके हैं। यहाँ पर अब आपको जो है एडिशनल डिटेल प्रोवाइड करानी होगी, जिसमें कि यहाँ पर आपको कैटेगरी प्रोवाइड करानी होगी। अब दोस्तों यहाँ पर जिस किसी भी व्यक्ति का आप जो है एप्लीकेशन कर रहे हैं उसका आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है, ठीक है ना, चाहे वो छोटा बच्चा है या बड़ा बालक हो। तो कास्ट सर्टिफिकेट में यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले तो जो है कास्ट सिलेक्ट करना होगा, आपका जो भी कास्ट है उसको आप जो है सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको relationship with head of family, head of family के साथ में जिस मेंबर को आप ऐड कर रहे हैं उसका क्या रिलेशन है तो वो रिलेशन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा। अब दोस्तों अगर मान लीजिए उस बच्चे का यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जो है अपना हेड ऑफ फैमिली का जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। लेकिन उस कंडीशन में मैं यहाँ पर जो है श्योर नहीं हूँ कि आपका जो है फैमिली member add सक्सेसफुली हो जाएगा, लेकिन आप जो है इसको ट्राई कर सकते हैं। वैसे अगर फैमिली मेंबर का जिसका आप यहाँ पर नाम ऐड कर रहे हैं उसका अगर कास्ट सर्टिफिकेट है तो और भी ज़्यादा अच्छा है, ठीक है ना। तो कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए आपको ब्राउज फाइल वाले बटन पर क्लिक करना होगा, कैमरा गैलरी कहीं से भी आप जो है सर्टिफिकेट को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं।
उसके बाद आपको जो है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर बैंकिंग डिटेल का ऑप्शन आपसे के सामने आ जाएगा। अब बैंकिंग डिटेल अगर कैंडिडेट की नहीं है तो आप डायरेक्टली नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है ना। बैंकिंग डिटेल अगर है कैंडिडेट की तो आप बैक आएंगे, कैंडिडेट की बैंकिंग डिटेल है तो आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, अदरवाइज आप इसको छोड़ भी सकते हैं। अब काफ़ी सारे लोगों ने जो है पूछा था कि यहाँ पर जो है बैंकिंग डिटेल नहीं ले रहा है, तो कोई बात नहीं, आप जो है बैंकिंग डिटेल को छोड़कर जो है डायरेक्टली नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अभी दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो मेंबर आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं वो किसी भी तरह से फिजिकल हैंडीकेप तो नहीं है, तो अगर नहीं है तो आप जो है इसको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। लेकिन अगर मान लीजिए जिस मेंबर को आप ऐड कर रहे हैं वो किसी भी तरह से फिजिकल हैंडीकेप है तो फिर आपको जो है इस इंफॉर्मेशन को यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा। अभी हम जो है सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जिस मेंबर को आप जो है ऐड कर रहे हैं वो किसी भी तरह से क्रिटिकल इलनेस में तो नहीं है, उसकी डिटेल आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। नहीं है तो आप सिंपली नीचे की तरफ आएंगे, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है जिस मेंबर को आप यहाँ पर ऐड कर रहे हैं उसका यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट डिटेल आपको प्रोवाइड करनी होगी। सबसे पहले यहाँ पर आपको एड्रेस प्रूफ देना होगा, तो एड्रेस प्रूफ में जो भी डॉक्यूमेंट है कैंडिडेट के पास में लंबी सी लिस्ट यहाँ पर आपके सामने आ जाती है, आप कोई भी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि सिंपली आप यहाँ पर आधार कार्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, किस डेट में जारी किया गया था डेट आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और फाइल को यहाँ पर आप जो है अपलोड करेंगे। उसी तरह से आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर मैंडेटरी डॉक्यूमेंट में भी आपसे जो है एक डॉक्यूमेंट मांगा गया है, तो यहाँ पर भी आपके पास में लंबी सी लिस्ट है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास में है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी कार्ड है, आधार कार्ड है, जो भी है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर भी सेम आप जो है नंबर प्रोवाइड करेंगे, किस डेट में आपका डॉक्यूमेंट इशू किया गया था डेट आप सेलेक्ट करेंगे, स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आप जो है उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देंगे। उसी तरह से यहाँ पर आपको जो है तीसरी बार भी जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जो भी एप्लीकेंट है उसका। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट है आप जो है सिंपली सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर भी आप जो है आधार कार्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं, तीनों बार आप जो है आधार कार्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं या तीनों बार आप जो है अलग अलग डॉक्यूमेंट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास अलग अलग डॉक्यूमेंट है तो, और तीनों बार आप जो है डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देंगे। यहाँ पर आपको जो है सारे डॉक्यूमेंटेशन फॉर्मेलिटीज को अपलोड करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का एक कंसेंट आ जाएगा। आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो है कंसेंट बताया जा रहा है। आपको सिंपली क्या करना है, इस वाले चेक बॉक्स को चेक मार्क करना है और यहाँ पर आपको जो है सबमिट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ से सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर आप जो है आधार ओटीपी के माध्यम से या आधार बायोमेट्रिक के माध्यम से अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, जिस किसी भी कैंडिडेट को आप यहां पर ऐड कर रहे हैं उसके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिखा हुआ है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहां पर वेरीफाई कर देना है। तो जैसे ही आप यहां पर ओटीपी को वेरीफाई कर देते हैं तो आपका जो है member add का ऑनलाइन प्रोसेस यहां पर कंप्लीट हो जाता है। चेक करने के बाद अगर आपने जो है सारी चीजें सही सही फिलअप की है, सारे डॉक्यूमेंटेशन सही तरीके से अपलोड किए हैं तो आपका यहाँ पर member add का प्रोसेस कंप्लीट कर दिया जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है मेरा राशन पोर्टल का यूज करके काफी सारे चीजों का आप यहां पर बेनिफिट ले सकते हैं और मेंबर को भी यहां पर जो है ऐड कर सकते हैं। Completely step by step process मैंने आप लोगों को बिल्कुल बारीकी से समझाया। फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप मुझे बेझिझक कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको जो है उसका आंसर किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग जो है नए वाले इस वाले पोर्टल का जो है बेनिफिट ले सके और अपने फैमिली मेंबर को जो है ऑनलाइन तरीके से घर बैठे ऐड कर सके अपने राशन कार्ड में। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।